हेलो गाइस, जय भारत। पिछले लेक्चर में हम बात कर रहे थे लॉ ऑफ इक्विवेलेंट के बारे में। I hope कि वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आज हम उसी लॉ ऑफ इक्विवेलेंट के ऊपर आगे बात करने वाले हैं और आज हम बात करने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक टाइट्रेशन। क्या नाम है? टाइट्रेशन। तो सभी बच्चे बड़ी सी हेडिंग, जैसे मैंने बड़ी हेडिंग डाल रखी है वैसे बड़ी सी हेडिंग डालना, टाइट्रेशन। अब ध्यान देना, टाइट्रेशन होता क्या है? तो जब आप प्रैक्टिकल लैब में जाओगे, केमिस्ट्री की जब लैब में जाओगे तो लैब में आपको एक अपरेटस दिखेगा। उस अपरेटस में एक स्टैंड होगा, ब्यूरेट होगी, फ्लास्क होगा, वो अभी मैं आपको डायग्राम में भी समझा दूंगा। तो उस अपरेटस में आपको क्या दिया रह जाएगा, एक तो नॉन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन दिया जाएगा, उसका तुम्हें वॉल्यूम दे दिया। एक तो कंसंट्रेशन, जिसकी कंसंट्रेशन तुम्हें पता है उसका वॉल्यूम भी तुम्हें पता है। आ रही बात समझ में? तो एन वन we one से उसके इक्विवेलेंट तुम्हें पता है। दूसरा सॉल्यूशन तुम्हें दिया जाएगा जिसका तुम्हें कंसंट्रेशन नहीं पता है, लेकिन उसका तुम्हें वॉल्यूम पता रहेगा। तो क्या होगा, एन वन we one बराबर एन टू we to कर दोगे, दोनों के इक्विवेलेंट बराबर कर दोगे, तो वहां से दूसरे की कंसंट्रेशन तुम्हें मिल जाएगी। समझ में आता है? एन वन we one मुझे पता है, मुझे we to पता है, एन टू निकल जाएगा एन वन we one बराबर एन टू we to से। समझ में आती है चीज? तो इस पूरे प्रोसेस को कि हमने क्या किया, नॉन कंसंट्रेशन की सहायता से अननोन कंसंट्रेशन को फाइंड आउट किया, इस प्रोसेस को बोला जाता है टाइट्रेशन। पहले डेफिनेशन लिख दो, पूरी चीज आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। और टाइट्रेशन जो है केमिस्ट्री का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसे हम अच्छे से समझेंगे। The process of determining of unknown concentration, process of determining of unknown concentration with the help of solution of non concentration. Non concentration वाले सॉल्यूशन की सहायता से अननोन कंसंट्रेशन को फाइंड आउट करना, यही प्रोसेस क्या कहलाता है? टाइट्रेशन। लिख दो डेफिनेशन। डेफिनेशन याद नहीं करनी है, एज पर neet जेई की बात मैं करता हूं, ये आपको बोर्ड के हिसाब से करना है तो याद कर सकते हैं। आगे आ जाते हैं। अब डेफिनेशन आपने लिख दी है, ये है आपके पास अपरेटस टाइट्रेशन करने के लिए। अब इस अपरेटस में क्या-क्या चीजें हैं थोड़ा सा इंडिकेट करते हैं अपन। जैसे यहां पर ये जो है ना, ये होता है स्टैंड। इस स्टैंड के ऊपर हम ब्यूरेट को फिक्स करते हैं। इसे जो क्या बोला जाता है, ब्यूरेट। इस ब्यूरेट के ऊपर है ना ऐसे मार्किंग लगी होती है, जीरो एम एल, दस एम एल, बीस एम एल, तीस, चालीस, ऐसे सौ, डेढ़ सौ, दो सौ तक एम एल, दो सौ एम एल तक मार्किंग लगी होती है। डिफरेंट डिफरेंट ब्यूरेट्स आते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट मार्किंग होती है। तो मैं यहाँ पर मार्किंग दे रखी है, उससे समझ में आता है कि तुमने मान लो मार्किंग तो फिल कर दिया तो तुम्हें समझ में आ गया अच्छा मैंने दो सौ एम एल का सॉल्यूशन लिया हुआ है, मतलब तुम्हें ऊपर वाले का वॉल्यूम तुम्हें पता रहेगा। समझ में आता है? अभी ध्यान देना, अभी मैं बात करता हूं जो ये ब्यूरेट है इसमें नॉन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन फिल किया जाता है। ऐसा सॉल्यूशन फिल किया जाता है जिसकी कंसंट्रेशन हमें एग्जैक्टली पता है, जिसे हम बोलेंगे non concentration solution, non concentration solution, या फिर जिसे हम बोलते हैं स्टैंडर्ड सॉल्यूशन।
स्टैंडर्ड सॉल्यूशन भी बोला जाता है। ऐसा सॉल्यूशन जिसकी कंसंट्रेशन हमें एग्जैक्टली पता है उसे हम बोल देंगे स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। ये डेफिनेशन आगे मैं लिखा भी दूंगा। ये हो गया। यहां पर हमने भरा है नॉन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन, इसे बोला जाता है फ्लास्क। क्या बोला जाता है? फ्लास्क बोला जाता है। इस फ्लास्क में ये जो सॉल्यूशन भरा होता है ये सॉल्यूशन होता है अननोन कंसंट्रेशन का, unknown concentration solution. Unknown concentration, concentration को मैंने CONC लिख के छोड़ दिया है। अभी ध्यान देना, इस, इसमें फ्लास्क में जो लिया जाता है वो होता है अननोन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन, ब्यूरेट में जो ऊपर लिया जाता है वो होता है नॉन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन। एक और ध्यान देना, इस अननोन कंसंट्रेशन के सॉल्यूशन को हम बोलते हैं टाइट्रेट। क्या बोलते हैं? टाइट्रेट। कहीं पर आपको बुक्स में यह भी दिखेगा टाइट्रेट। जैसे हम जानते हैं सोल, सोल्यूट और सॉल्वेंट जानते हैं, तो सोल्यूट हम जानते हैं स्मॉल अमाउंट में लेते हैं, ऐसे ये फ्लास्क में भी हम स्मॉल अमाउंट में लेते हैं। और जो ब्यूरेट होती है इसमें हम लेते हैं, जो सॉल्यूशन ले रहे हैं वो लार्ज अमाउंट में है एक तरीके से, तो यहां पर होता है टाइट्रेंट। क्या होता है ये? जो नॉन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन होता है इसे हम बोलते हैं टाइट्रेंट। तो इसका नाम भी मैं लिख देता हूं, इसे टाइट्रेंट भी बोला जाता है, जिसकी सहायता से टाइट्रेशन किया जा रहा है टाइट्रेंट, और जिसका टाइट्रेशन किया जा रहा है उसे बोल देते हैं टाइट्रेट। समझ में आता है? अननोन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन हो उसे हम टाइट्रेट बोलते हैं, जो नॉन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन उसे हम टाइट्रेंट बोल देते हैं। क्लियर है चीज? अभी ध्यान दो, होता क्या है, जैसे मान लो मैंने ऊपर लिया बेस, मैंने ऊपर क्या ले लिया, बेस ले लिया, और नीचे में जो सॉल्यूशन है इसमें मैं ले रहा हूं एसिड, जिसकी मुझे कंसंट्रेशन फाइंड आउट करनी है। अब एसिड मतलब एसिड और बेस के बीच में रिएक्शन होगी, तो मैं बोल दूंगा जितने इक्विवेलेंट इसके होंगे उतने ही इक्विवेलेंट ऊपर से मुझे डालने पड़ेंगे, तभी जाके सॉल्यूशन जो है न्यूट्रल हो जाएगा। समझ में आता है? ये सॉल्यूशन न्यूट्रल हो जाएगा। तो उस पर्टिकुलर कंडीशन पे जहां पर इसके इक्विवेलेंट और उसके इक्विवेलेंट बराबर हो जाते हैं, हम वहां पर क्या बोलते हैं, एन वन वी वन बराबर एन टू वी टू लगा देते हैं। और ये लगा के हम मान लो एन वन वी वन मुझे ऊपर वाले सॉल्यूशन का पता है, नीचे वाले सॉल्यूशन के लिए मुझे वॉल्यूम पता है, तो कंसंट्रेशन मिल जाएगी। समझ में आता है? या कभी-कभी क्वेश्चन में क्या होगा, तुम्हें ऊपर वाले का एन वन वी वन दे देगा, नीचे वाले के तुम्हारे कंसंट्रेशन दे देगा, लेकिन वॉल्यूम पूछेगा, तब भी तुम सोल्व कर सकते हो एन वन वी वन बराबर है एन टू वी टू से। ये भी क्लियर है आपको? अभी ध्यान देना, अब हमें ये पता कैसे चलेगा कि सर यहां पर न्यूट्रलाइजेशन हो गया? क्या वो सॉल्यूशन खुद बोलेगा कि सर रिएक्शन पूरी हो गई, ऊपर से अब जो है एसिड या बेस मत डालो? यहां पर हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा टाइट्रेशन जो है पूरा हो गया, यहां पर कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन हो गया, कैसे पता चलेगा? जैसे मान लो मैंने यहां पर एच टू एस ओ फोर लिया है, ऊपर से मैं डाल रहा हूं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, यहां पर मैंने एसिड लिया है, ऊपर से मैं बेस डालता जा रहा हूं, डालता जा रहा हूं। मुझे यहां कैसे पता चलेगा कि यहां पर रिएक्शन जो है कंप्लीट हो चुकी है? देखने से तो नहीं पता चलेगा। अरे बात समझ में? तो क्या होता है, हमें यहां पर पता चल पाए कि रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है, उसके लिए हम एक और सब्सटेंस इस सॉल्यूशन में मिला के रखते हैं, जिसकी एक या दो बूंद हम डाल के रखते हैं। क्या होता है, ध्यान देना, अगर एसिड है तो यहां पर सॉल्यूशन की पीएच सात से कम है, तो वो जो हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक सॉल्यूशन मिला के रखते हैं जिसे हम बोलते हैं इंडिकेटर। क्या बोलते हैं? इंडिकेटर। तो फ्लास्क में हम दो चीजें लेते हैं, एक तो लेते हैं जिसकी कंसंट्रेशन निकालनी है टाइट्रेट, साथ के साथ एक और चीज लेते हैं जिसे बोलते हैं इंडिकेटर। इंडिकेटर, अब इंडिकेटर करता क्या है, तो ध्यान देना, अगर यहां पर मैंने बोला एसिडिक सॉल्यूशन है, पीएच सात से कम है, तो इंडिकेटर का कलर जो है डिफरेंट होगा। मैंने मान लिया चलो कलरलेस है, इंडिकेटर का कलर जो है कलरलेस है। जैसे ही मैं ऊपर से सॉल्यूशन डालता जा रहा हूं, डालता जा रहा हूं, डालता जा रहा हूं, क्या होगा, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जहां पर इसके इक्विवेलेंट और उसके इक्विवेलेंट बराबर हो जाएंगे, वो सॉल्यूशन तो न्यूट्रल हो जाएगा, एसिड बेस आपस में रिएक्ट करके सॉल्ट प्लस वाटर बना देंगे। तो जैसे ही सॉल्यूशन न्यूट्रल हुआ और अगली ड्रॉप में ऊपर से डालूंगा बेस की, तो यहाँ सॉल्यूशन जो हो जाएगा वो बेसिक हो जाएगा। समझ में आता है? यहाँ का एसिड पूरा कंज्यूम हो गया और ऊपर वाले की जैसे ही एक ड्रॉप गिरेगी, यहाँ पर सॉल्यूशन जो है स्लाइटली बेसिक तो हो ही जाएगा। समझ में आता है? जैसे ही सॉल्यूशन बेसिक होगा, वो इंडिकेटर जो है ना उसका कलर चेंज हो जाएगा। हम ऐसे सब्सटेंस लेते हैं इंडिकेटर के रूप में जो एसिडिक सॉल्यूशन में एक डिफरेंट कलर रखते हैं, जैसे मैंने मान लिया कलरलेस, और जैसे ही पीएच यहां पर बढ़ गई, सात से ज्यादा हुई, उसका कलर डिफरेंट हो जाएगा। तो यहां पर कलर चेंज होने से मुझे समझ में आ जाएगा कि मेरी रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है। क्लियर है चीज? धीरे धीरे अपन जैसे आगे बढ़ेंगे आपको और चीजें मैं समझाता जाऊंगा। इसे डायग्राम बना लो, डायग्राम में बना लेना। ब्यूरेट बोलते हैं, ब्यूरेट में हम नॉन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन लेते हैं, इसे फ्लास्क बोलते हैं, इसमें अननोन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन लेते हैं। फ्लास्क में हम इंडिकेटर भी लेते हैं। इंडिकेटर क्या करता है, क्या रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है क्या? नहीं सर, इंडिकेटर रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता, वो सिंपल कलर चेंज करने के लिए यहां पर लिया जाता है, ताकि हमें पता चल पाए कि ऊपर और नीचे वाले के बीच में कंप्लीट रिएक्शन हो चुकी है। समझ में आता है? ताकि हमें जो टाइट्रेशन है ना उसे कंप्लीट माना जाए कि टाइट्रेशन पूरा हो चुका है। अब रीडिंग नोट कर दो, लिख दो इसे जल्दी से। जब आप प्रैक्टिकल करोगे इसका लैब में आपको बहुत अच्छे से चीजें क्लियर भी हो जाएंगी। इसे बना लो जल्दी से, वीडियो पॉज करके इसे बना लो। अब आगे बढ़ते हैं। अब जो ये जो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होता है ना, ये दो टाइप के होते हैं, तो इसे लिखेंगे।
हेडिंग डाल के लिखेंगे स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। अब स्टैंडर्ड सॉल्यूशन क्या होता है, हमने पहले लिख दिया सॉल्यूशन ऑफ नॉन कंसंट्रेशन। ये दो टाइप के होते हैं, प्राइमरी और secondary. Primary standard solution, primary standard solution वो होते हैं जो 100% प्योर होते हैं, इजीली अवेलेबल होते हैं, जिन्हें अच्छे से प्रिजर्व करके रखा जा सकता है। ऐसा नहीं है कि आज मार्केट से खरीद के लाए, कल यूज करना है तो वो दिक्कत दे गया, ऐसा नहीं। अरे बात समझ में, वो 100% प्योर होना चाहिए पहली बात तो, ताकि हमें एरर नहीं मिले। इजी टू प्रिजर्व होना चाहिए, लॉन्ग टाइम तक हमारे पास रह पाए वो, इजीली अवेलेबल होना चाहिए। अरे बात समझो, ये सब चीजें रहेंगी तो उसे हम बोल देते हैं प्राइमरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। आपको प्राइमरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन की जो मैं एग्जांपल्स लिखाने वाला हूं वो इंपॉर्टेंट है, याद रखने हैं, तो ध्यान देना। प्राइमरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन की जो सबसे पहला एग्जांपल है वो आ रहा है K two, K two C R two O seven, potassium dichromate भी बोलते हैं इसे, आपने नाम सुना होगा पहले, K two C R two O seven, ये भी प्राइमरी सॉल्यूशन होता है। दूसरा होता है N A two C two O four, sodium oxalate, ये भी हमने नाम सुना हुआ है पहले, सोडियम बाई ऑक्सलेट नाम सुना है तो सोडियम ऑक्सलेट ये हो जाएगा। H two C two O four होता है ऑक्सैलिक एसिड, N A two C two O four होता है सोडियम ऑक्सलेट, ये हो गया। एक और नाम आप जानते होंगे मोहर सोल्ट। मोहर सोल्ट मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है मोल कॉन्सेप्ट में, जब मैंने आपको मोलिकुलर मास पढ़ाया था, तो ध्यान देना इसका फॉर्मूला होता है ferrous ammonium sulphate, F E S O four N H four का whole twice S O four dot six H two O, लिख दो इसे फेरस अमोनियम सल्फेट। इसका फॉर्मूला भी याद है रखना है हमें, F E S O four dot N H four का whole twice S O four dot six H two O हो जाएगा फेरस अमोनियम सल्फेट। ये हमारे पास होता है मोहर सॉल्ट। आगे देखते हैं, आगे ये लिख दो जल्दी से, सेकंड हेडिंग डाल दो secondary standard solution. Secondary standard solution क्या होता है, जिन्हें यूज करने से पहले खुद पहले क्या होता है, जैसे हमें यूज करना है उससे पहले हम उसे स्टैंडर्डाइज करना पड़ता है, और स्टैंडर्डाइज करते हैं किसकी सहायता से, प्राइमरी स्टैंडर्ड वालों की सहायता से। तो लिख देना, जिन्हें यूज करने से पहले स्टैंडर्डाइज किया जाता है उसे हम बोल देते हैं सेकेंडरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। इनमें हो सकता है कि ये 100% प्योर ना हो, ऐसी भी चीजें होती है। आपको तो सिंपल एग्जांपल्स याद रखने हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, याद भी रखना। K M N O four potassium permanganate, K M N O four क्या होता है, पोटेशियम परमैंगनेट। ये जो होता है सेकेंडरी स्टैंडर्ड होता है। K two C R two O seven जो होता है वो प्राइमरी स्टैंडर्ड होता है, याद होना चाहिए। बात करते हैं और, तो इसमें एक और होता है हाइपो सॉल्यूशन। हाइपो सॉल्यूशन इसे बोला जाता है N A two H two O three लिख देना। हाइपो सॉल्यूशन भी सेकेंडरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होता है, उसका फॉर्मूला होता है N A two S two O three और ये होता है के एम एन ओ फोर। और होते हैं जैसे एन ए ओ एच, ये भी सेकेंडरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होता है। एच सी एल, हाइड्रोजन क्लोराइड, ये भी क्या होता है, स्टैंडर्ड सेकेंडरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होते हैं। ये से लिख दो जल्दी से, और इंपॉर्टेंट लगा देना के एम एन ओ फोर को, हाइपो सॉल्यूशन को, और लगा देना K two C R two O seven को, और मोहर सॉल्ट। ये चार एग्जाम्पल जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद होने चाहिए। बाकी भले नहीं भी याद करोगे तो भी चलेगा। लिख दो सर आपने छह में से चार लगवाई दिए, लिख दो इसे जल्दी से। तो हमने क्या देखा कि सर ये जो ब्यूरेट होती है, ब्यूरेट में अपन नॉन कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन रखते हैं, इसे हम बोलते हैं स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। ये दो टाइप के होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। K two C R two seven primary होता है, के एम एन फोर जो है सेकेंडरी होता है। लिख दिया सभी ने, आगे देखते हैं, आगे आ जाओ। अगला स्टार पॉइंट डाल के लिख देना, मतलब हेडिंग, हेडिंग बना लो इंडिकेटर। अब इंडिकेटर क्या होता है, जैसे हमने बात की, इंडिकेटर केवल हमें बताता है कि रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है, और रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी कैसे बताता है, अपना कलर चेंज करके। अरे बात समझ में, पहले कलरलेस था तो बाद में पिंक हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा, कुछ भी। वो डिफरेंट डिफरेंट इंडिकेटर्स अपने डिफरेंट डिफरेंट कलर्स शो करते हैं। आपने नाम सुने होंगे वैसे, फिनोफ्थलीन, मिथाइल ऑरेंज, नाम सुना है? सुना होगा, डेफिनेटली सुना होगा। लिख दो, ये अभी अपन ज्यादा नहीं पढ़ेंगे, आगे के चैप्टर्स में अपन डीप में पढ़ेंगे इसे। इंडिकेटर लिख दो, हेडिंग क्या है, इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Substance which gives idea about completion of reaction by changing its colour. तो डेफिनेशन याद नहीं करनी है, सिंपल लिख दो बस कि जो हमें कंप्लीशन, रिएक्शन के कंप्लीट होने की बताता है, और कैसे बताता है, अपना कलर चेंज करके। कुछ इंडिकेटर्स होते हैं जो मैं नाम लिखा देता हूं, वो लिख, लिख लो और याद भी कर लेना। जैसे एक इंडिकेटर होता है हमारे पास स्टार्च, स्टार्च इंडिकेटर भी इंपॉर्टेंट है। आप आगे बात करोगे तो मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज ये भी इंडिकेटर होता है, इसे बोला जाता है एम ई ओ एच, ऐसे डिनोट किया जाता है M E O H, methyl orange. और एक होता है H P H, H P H का नाम होता है, मैं इसे ऐसे लिख देता हूं पूरा, फिनोप्थेलिन, फिनोप्थेलिन लीन लिख दो जल्दी से, इसका नाम लिखना बहुत भारी है यार, लिख दो फिनोप्थेलिन, एच पी एच इसे बोलते हैं अपन। ये हो जाएगा मिथाइल ऑरेंज एम ई ओ एच, फिनोप्थेलिन को हम बोलते हैं एच पी एच से। और एक और जो इंपॉर्टेंट है वो है के एम एन ओ फोर, ये भी इंपॉर्टेंट है। के एम एन ओ फोर को हम बोलते हैं सेल्फ इंडिकेटर, सेल्फ इंडिकेटर मतलब के एम एन ओ फोर अगर आपने ऊपर से ब्यूरेट में डाल के लिया हुआ स्टैंडर्ड सॉल्यूशन के रूप में, तो वो एज ए इंडिकेटर भी यूज हो जाएगा, साथ के साथ ही वो इंडिकेटर भी शो करेगा। लिख दो जल्दी से। तो सेल्फ इंडिकेटर होता है K M N O four, starch, methyl orange, phenolphthalein, ये सब क्या होते हैं, इंडिकेटर्स होते हैं। तो लिख दो इसे जल्दी से, लिख दिया। आगे एक और हेडिंग डालना, equivalent point. Equivalent point, equivalent point क्या होता है समझना। जब हम ऊपर से बेस डाल रहे हैं और नीचे, ध्यान देना यहां पर बात करते हैं अपन, जब मैं ऊपर से बेस डाल रहा हूं नीचे यहां पर एसिड है, तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जब इसके इक्विवेलेंट और इसके इक्विवेलेंट बराबर हो जाएंगे, तो ऐसा पॉइंट जहां पर ऊपर और जो नीचे इन दोनों के इक्विवेलेंट बराबर हो जाते हैं, टाइट्रेंट और टाइट्रेट के इक्विवेलेंट जहां पर बराबर हो जाते हैं, उस पॉइंट को बोला जाता है इक्विवेलेंट पॉइंट। समझ में आता है। दूसरी बात करते हैं, एक नाम होता है end point. End point, end point क्या होता है, जैसे ध्यान देना इन दोनों के इक्विवेलेंट बराबर हुए, मान लो वो ऊपर बेस था नीचे एसिड था, तो जैसे इक्विवेलेंट बराबर होंगे यहां पर क्या हो जाएगा, न्यूट्रल सॉल्यूशन हो जाएगा। समझ में आता है। तो एसिड के इक्विवेलेंट और बेस के इक्विवेलेंट जब बराबर हो जाएंगे तो यहां पर सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। अब समझ में आता है। जैसे ही न्यूट्रल हुआ उस पॉइंट को तो हम बोल देते हैं इक्विवेलेंट पॉइंट, और जैसे ही इक्वि-, वो उस इक्विवेलेंट पॉइंट के बाद ऊपर से ड्रॉप और गिरती है, ये सॉल्यूशन क्या हो जाता है, स्लाइटली बेसिक हो जाएगा। समझ में आता है। जैसे ही सॉल्यूशन बेसिक होगा इंडिकेटर अपना कलर शो कर देगा। तो क्या बोलेंगे, ऐसा पॉइंट जहां पर ये रिएक्शन अपना कलर शो करती है या जहां पर हम टाइट्रेशन कंप्लीट समझते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, एंड पॉइंट। एंड पॉइंट वो पॉइंट होता है जहां पर रिएक्शन अपनी कंप्लीट, जहां पर टाइट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। समझ में आता है। अब तुम बोलोगे सर इक्विवेलेंट पॉइंट और एंड पॉइंट में तो केवल एक ड्रॉप का अंतर है, सही बात है। इसलिए कभी भी क्वेश्चन में तुम्हें एंड पॉइंट दिया जाए या इक्विवेलेंट पॉइंट दिया जाए, उसका मतलब यही है कि आपको इस एसिड के और उस बेस के दोनों के इक्विवेलेंट बराबर करने हैं। तो लिख देना, यहां पर लिख देते हैं अपन, इक्विवेलेंट पॉइंट क्या होता है, point at which, point at which gram equivalent, point at which gram equivalent of titrate is equals to gram equivalent of titrant. लिख दो, टाइट्रेट और टाइट्रेंट दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट जहां बराबर हो जाएंगे उसे हम बोल देंगे इक्विवेलेंट पॉइंट। और एंड पॉइंट क्या बोलेंगे? एंड पॉइंट लिख देना इसे भी, point at which colour change occurs, colour change occurs, या मैं बोल दूं कि टाइट्रेशन कंप्लीट्स, टाइट्रेशन कंप्लीटेड, एक ही चीज है वो। हम देखो इक्विवेलेंट पॉइंट पे इंडिकेटर अपना कलर चेंज नहीं करेगा तो हमें तो पता ही नहीं चल पाएगा कि रिएक्शन पूरी हो चुकी है। हम जैसे ऊपर से एक ड्रॉप और डालेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा कि वहां पर जो है कलर चेंज हो गया, तब हम बोलेंगे अच्छा टाइट्रेशन पूरा हो गया, अब जो है नॉब वो बंद कर दो, वॉल्व जो है वो बंद कर दो, ऊपर से कोई भी टाइट्रेंट अब नहीं डालेंगे, यही हो जाएगा। तो एंड पॉइंट और इक्विवेलेंट पॉइंट कहने के लिए एक ही है, क्वेश्चन में तो एंड पॉइंट दिया जाए चाहे इक्विवेलेंट पॉइंट दिया जाए एक ही चीज है, लेकिन केवल जो इतना सा डिफरेंस था, क्या डिफरेंस था कि सर दोनों के इक्विवेलेंट बराबर है, वो तो इक्विवेलेंट पॉइंट, और जहां पर कलर चेंज अकर होता है उसे हम बोल देते हैं एंड पॉइंट। एक्स्ट्रा पॉइंट डाल के एक और चीज लिख देना, दोनों में डिफरेंस क्या है, तो एक्स्ट्रा पॉइंट डाल के लिख देना end point and equivalent point have only difference of one drop, difference of one drop. क्या बोल रहे हैं? End point and equivalent point both have only difference of one drop, दोनों के बीच में एक ड्रॉप का ही डिफरेंस होता है। क्वेश्चन में जब भी आएगा तो वो ऐसे मेंशन नहीं करेगा, आपको तो एंड पॉइंट दिया जाए चाहे इक्विवेलेंट पॉइंट दिया जाए, आपको तो एन वन वी वन बराबर एन टू we to ही लगाना है, दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट बराबर करने हैं। लिख दो इसे, हो जाएगा ये भी। तो अभी तक हमने टाइट्रेशन की पूरी पूरी जो है थ्योरी तो पढ़ ली है, अब कितने टाइप के टाइट्रेशंस होते हैं, हमें कौन-कौन से पढ़ने हैं उसकी बात करते हैं। लिख दो जल्दी से, आ जाओ। टाइप्स ऑफ टाइट्रेशन, तो टाइप्स ऑफ टाइट्रेशन तो बहुत सारे हैं, अभी हम कुछ इस चैप्टर में थोड़े बहुत तो अभी पढ़ेंगे, कुछ टाइट्रेशन जो है आगे के चैप्टर्स में हम पढ़ने वाले हैं। तो लिख देना साथ के साथ पहले टाइप्स ऑफ टाइट्रेशन में सबसे पहले होता है acid base titration. Acid base titration, इस एसिड बेस टाइट्रेशन को हम सिंपल टाइट्रेशन भी बोलते हैं, सिंपल टाइट्रेशन।
लिख दो पहला पॉइंट, सिंपल टाइट्रेशन या फिर एसिड बेस टाइट्रेशन। सेकंड है back titration, back titration. Third point पढ़ेंगे हम प्रेसिपिटेट टाइट्रेशन, प्रेसिपिटेट टाइट्रेशन। ये तीन टाइट्रेशन तो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे मोल कॉन्सेप्ट में। उसके बाद आते हैं और डिफरेंट टाइट्रेशंस आते हैं, वो सब हम आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे। फोर्थ पॉइंट होता है हमारे पास रेडॉक्स टाइट्रेशन। नाम से भी समझ में आ रहा है रेडॉक्स, आपने बचपन में नाम सुना होगा, ऐसी रिएक्शन जिसमें रिडक्शन ऑक्सीडेशन दोनों होते हैं, रिड ऑक्स रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों होते हैं, उसे बोलते हैं रेडॉक्स। ये जो हमारा एक चैप्टर है पूरा रेडॉक्स, उसमें हम पढ़ेंगे रेडॉक्स टाइट्रेशन, अभी नहीं पढ़ने वाले हैं, बस यहां पर लिख दो जल्दी से। रेडॉक्स टाइट्रेशन हो गया। एक और होता है double indicator, double indicator titration, double indicator titration, ये भी अपन रेडॉक्स वाले में पढ़ेंगे। सिक्स बात करते हैं आयोडोमेट्रिक, आयोडोमेट्रिक, आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशन, ये वाला भी टाइट्रेशन अपन रेडॉक्स में पढ़ेंगे। लिखते जाओ बस साथ के साथ, हो जाएगा ये। एक और होता है पीएच टाइट्रेशन, और पीएच टाइट्रेशन जो होता है वो होता है अपन पढ़ेंगे आयनिक इक्विलिब्रियम में। चलो ध्यान दो, इतने सारे टाइट्रेशंस हैं, इन सब में अभी जो हम पढ़ने वाले हैं वो तीन हैं, ये तीन, ये तीन हम अभी इस चैप्टर में पढ़ेंगे। बाकी के जितने भी टाइट्रेशन या नेक्स्ट आगे के जो चैप्टर्स हम पढ़ने वाले हैं, रेडॉक्स, ये रेडॉक्स में तीन पढ़ेंगे। ये वाला जो टाइट्रेशन है पीएच टाइट्रेशन, ये हम पढ़ेंगे आयनिक इक्विलिब्रियम करके एक चैप्टर आएगा उसमें पढ़ेंगे। नाम लिख दो सारे के सारे। शुरू करते हैं सबसे पहले एसिड बेस्ड टाइट्रेशन या फिर उसे बोलते हैं सिंपल टाइट्रेशन, लिख दो इसे, मैं आगे बढ़ता हूं। हेडिंग डाल देना सिंपल टाइट्रेशन। अब सिंपल टाइट्रेशन में जो है ना, हम क्या बोलेंगे, एक एसिड होगा एक बेस होगा, दोनों के इक्विवेलेंट बराबर कर देंगे। तो मैं यहां लिख देता हूं सिंपल टाइट्रेशन में हम सिंपल देखेंगे N one V one of acid बराबर N two V two of base, ऐसे हो जाएगा। एसिड के इक्विवेलेंट और बेस के इक्विवेलेंट बराबर कर देंगे, और इक्विवेलेंट क्या होता है, N one V one, N two V two. किसी के लिए मुझे मोल्स दिया है तो मैं इक्विवेलेंट कैसे लिख दूंगा, मोल्स इंटू एन फैक्टर से। समझ में आता वो चीज। किसी के लिए मुझे मान लो मोलरिटी दे रखी है तो molarity into N factor normality हो जाएगा, वहां से हो जाएगा ये। इसे लिख दो जल्दी से, चलो ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन लिखो जल्दी से, कैसे सोल्व करना है मैं समझाता हूं। क्वेश्चन हमें दिया हुआ है 1.25 gram dibasic acid is completely neutralized by 1.25 gram dibasic acid is completely neutralized by 25 ml 0.25 molar barium hydroxide. Find molecular mass of acid. अब एसिड उसने मेंशन नहीं किया कौन सा एसिड है, कुछ दिक्कत नहीं है। उन्होंने एक चीज यहां पर मेंशन की है, क्या है वो, डाई बेसिक है। क्या मेंशन किया उन्होंने कि डाई बेसिक एसिड है, मतलब उसका एन फैक्टर कितना हो गया, ये जो डाई बेसिक है ना, मतलब ये बेसिसिटी उसने बोल दिया दो। एसिड के लिए बेसिसिटी क्या होती है, उसका एन फैक्टर होता है। तो ध्यान देना, मैं बात करता हूं एसिड, एसिड के लिए उन्होंने दे दिया एन फैक्टर कितना दे दिया सर, दो दे दिया। क्योंकि उसने डाइबेसिक एसिड बोला तो वहां से मुझे समझ में आ गया कि सर वो जब सॉल्यूशन में जाएगा तो दो एच प्लस दे देगा। क्लियर है चीज, एन फैक्टर हो जाएगा दो। मास कितना दे दिया उसने हमें, मास डब्ल्यू वन ले लेता हूं मैं इसे, डब्ल्यू वन उसने हमें दिया हुआ है 1.25 ग्राम। क्या मोलर मास दिया है क्या उसने? सर मोलर मास तो पूछा है, ठीक है, मोलर मास में कैपिटल एम वन मान लेता हूं, ये हमें फाइंड आउट करना है। बेस के लिए में क्या दिया हुआ है बताओ जल्दी से। सर बेस के लिए उसने हमें एम एल और मोलरिटी दे रखी है, मुझे बताओ मोलरिटी एम वन, अच्छा यहां पर तो इसे मैं एम टू लिख देता हूं, ये हटाओ रुको, ये मोलर मास मुझे निकालना है, मोलर मास ध्यान देना। मुझे मोलरिटी कितनी दे रखी है उसने, मोलरिटी दे रखी है सर 0.25 मोलर, ये दे रखा है। वॉल्यूम कितना दिया हुआ है we to twenty five M L. अभी ध्यान देना, हमें एक के लिए तो मास दिया हुआ है, दूसरे के लिए मोलरिटी और वॉल्यूम दे रखा है, कुछ दिक्कत नहीं है। जिसके लिए मास दिया ना उसके लिए हम लिख देंगे मोल्स इंटू एन फैक्टर, इसके लिए हम लिख देंगे molarity into N factor into volume. चलो देखते हैं, अभी ध्यान देंगे। अगर मैं बात करता हूं तो इक्विवेलेंट ऑफ एसिड बराबर इक्विवेलेंट ऑफ बेस, यही होगा। अगर एसिड बेस के बीच में टाइट्रेशन हो रहा है तो एसिड के इक्विवेलेंट और बेस के इक्विवेलेंट दोनों के इक्विवेलेंट बराबर हो जाएंगे, यही हमारा टाइट्रेशन है। समझ में आता है? अभी ध्यान दो, इस एसिड के लिए हमें क्या क्या चीजें दे रखी है उसने। सर उसने हमें मास दिया रखा है, एन फैक्टर दे रखा है, तो मैं इसे लिख दूंगा moles into N factor, moles into N factor. Base के लिए दे रखा है उसने molarity into N factor into volume, लिख सकता हूं मैं इसे, कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे आ जाओ। मोल्स के लिए मैं देखूंगा तो mass divide by molar mass, mass है 1.25 डिवाइड बाय मोलर मास, तो मैं इसे लिख देता हूं molar mass into N factor. देखो एन फैक्टर कितना दिया हुआ है, 2। इधर मोलरिटी हमें कितने दे रखी है, 0.25। एन फैक्टर कितना दिया हुआ है सर, बेस है हमारे पास बेरियम हाइड्रोक्साइड। बेरियम हाइड्रोक्साइड जब पानी में जाएगा तो कितने OH माइनस देगा सर, 2 OH माइनस देगा। तो यहां से हम देख लेंगे इसका एन फैक्टर हो जाएगा 2 इंटू वॉल्यूम। देखो वॉल्यूम दिया हुआ है 25 एम एल। अभी ध्यान रखना इंपॉर्टेंट चीज है, क्या इधर हमने एम एल में वॉल्यूम लिया है क्या? नहीं सर, इधर तो हमने मोल्स लिए हैं। तो यहां पर हमारे पास जो वॉल्यूम रहेगा वो वॉल्यूम रहना चाहिए लीटर में, एम एल में मत ले लेना, नहीं तो आंसर गलत आएगा। जब इधर अगर मेरे पास वॉल्यूम होता तो मैं इसे वॉल्यूम एमएल में लेता, तो मेरे पास इधर ठीक है मैं वॉल्यूम एमएल में ले सकता हूं, लेकिन यहां पर हमारे पास मास है मतलब मोल्स है, तो यहां पर मुझे वॉल्यूम जो है लीटर में लेना पड़ेगा, ये ध्यान रखना, गलती हो जाती है बच्चों से। अभी देखते हैं, 2 से 2 कैंसिल आउट हो जाएगा, और देखते हैं ये यहां से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, 25 से 125 कितनी बार सर, 5 बार, तो देख लो अब बाकी सॉल्यूशन है यहां पर, आ जाओ इस पे सर, इधर आ जाएगा मोलर मास मतलब 5 डिवाइड बाय मोलर मास बराबर, इधर आ जाएगा तुम्हारे पास 25 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, यही है, कुछ और बचा हुआ है क्या? नहीं बचा हुआ, ठीक है। मोलर मास इधर लेके जाओ, इन सबको इधर ले आओ, तो यह हो जाएगा हमारे पास, देखना ध्यान से, 5 डिवाइड बाई 25 टेन की पावर माइनस थ्री, इधर हो जाएगा मोलर मास, तो मोलर मास बराबर आ जाएगा हमारे पास 5 से ही गया 5 बार, तो मैं लिख दूंगा, देखना ध्यान से, टेन की पावर 3 ऊपर चल जाएगा, डिवाइड बाय 5 ये रहेगा, टेन की पावर 3 मतलब थाउजेंड, थाउजेंड डिवाइड बाय 5 कितना हो जाएगा, thousand divide by 5 two hundred gram. तो हमारे पास मोलर मास आ गया 200 ग्राम।
ये तो हमने सिंपल कैलकुलेशंस की है। इससे पहले कॉन्सेप्ट क्या था सर? एसिड और बेस, एसिड और बेस के बीच में टाइट्रेशन हो रहा था तो हमने दोनों के इक्विवेलेंट बराबर कर दिए। एक के लिए हमारे पास वॉल्यूम और मोलरिटी दे रखी थी, दूसरे के लिए हमारे पास मास दिया हुआ है, मोलर मास पूछ रहा है। तो एक के लिए तो हमने लिख दिया moles into N factor equivalent, normality into N factor equivalent आ जाएगा, नॉर्मलिटी इंटू वॉल्यूम इक्विवेलेंट आ जाएंगे। अब यहां पर मोलरिटी दे रखी है तो molarity into N factor into volume हो जाएगा। क्लियर है चीज यहां पर ऐसा है। सिंपल क्वेश्चन जो आते हैं ना टाइट्रेशन के ऊपर, वो ऐसे भी आते हैं कि एक के एक, एक के लिए नॉर्मलिटी वॉल्यूम दे दिया, दूसरे के लिए तुम्हें वॉल्यूम दे दिया, नॉर्मलिटी पूछ रहा है। तो इतने इजी वाले क्वेश्चन हमने नहीं देखे हैं, वो तो एन वन वी वन बराबर एन टू we to करके आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। मैंने आपको पहला ही क्वेश्चन थोड़ा अच्छा ले लिया है, I hope कि आपको समझ में आया होगा। लिख दो इसे जल्दी से। तो आंसर हमारे पास आ गया 200 ग्राम मोलर मास उस डाई बेसिक एसिड का, लिख दो। आगे आ जाते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। सेकंड क्वेश्चन हमें दिया हुआ है 5 gram sample of H two S O four solution is titrated with 300 ml। 5 gram sample of H two S O four solution is titrated with 300 ml 0.1 molar calcium hydroxide solution. तो ये बेस है और वो एसिड है, मतलब सिंपल टाइट्रेशन हो रहा है यहाँ पर। फोर एंड पॉइंट, समझ में आता ना, एंड पॉइंट बोलो चाहे इक्विवेलेंट पॉइंट बोलो, बात एक ही है, तुम्हें इक्विवेलेंट ही बराबर करने हैं। With suitable indicator calculate percentage purity of H two S O four solution. तो I hope कि लैंग्वेज तो आपको समझ में आ गई होगी कि एसिड और बेस के बीच में टाइट्रेशन कर रहे हैं, कोई इंडिकेटर ले लिया हमने और कोई सा भी लिया, उसका हमें कोई लेना देना नहीं है अभी। तो आगे के चैप्टर्स में जब हम पढ़ेंगे तो दो तीन इंडिकेटर हम पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, मिथाइल ऑरेंज पढ़ेंगे, फिनोफ्थलीन पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे उसे। अभी तो हमारे कुछ काम का नहीं है। अभी तो देखेंगे कि एच टू एस ओ फोर और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दोनों के इक्विवेलेंट बराबर करेंगे, तब हमारे पास एच टू एस ओ फोर का क्या प्योरिटी आ जाएगी। अभी ध्यान दो, प्योरिटी पूछ रहा है ना वो, purity of H two S O four solution. तो ऐसे देखना, जो तुमने 5 ग्राम सैंपल लिया एच टू एस ओ फोर का, वो 5 ग्राम पूरा का पूरा प्योर नहीं है। क्या है, 5 ग्राम पूरा प्योर है क्या? अगर 5 ग्राम पूरा प्योर होता तो यहाँ पर तुमसे परसेंटेज प्योरिटी नहीं पूछ रहा होता, वो, वो तो 100% होती। क्लियर चीज। उसने हमें दे दिया कि हमने 5 ग्राम एच टू एस ओ फोर लिया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करवाई, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इतना यूज हो गया, तो वो बोल रहा है कि बताओ एच टू एस ओ फोर कितना परसेंट प्योर था। तो ध्यान देना, अगर 5 ग्राम में से मैंने बोला 3 ग्राम जो है ना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन में पार्टिसिपेट किया, 3 ग्राम, तो प्योरिटी कैसे निकालते हो? Mass reacted by mass taken into 100, ऐसे देखते हैं। 5 ग्राम में से 3 ग्राम जो है एक्चुअल में एच टू एस ओ फोर था, बचा हुआ जो दो ग्राम वो क्या थी? मिट्टी थी। ऐसे तो देखेंगे तो परसेंटेज प्योरिटी कैसे आएगा? Sir three divide by five multiplied by hundred, जितना मास रिएक्टेड अपॉन में मास टेकन इनटू हंड्रेड, ऐसे ही करते हैं अपन। तो यहाँ पर सिंपल मैं क्या कर रहा हूं, मैं वो मास निकालूंगा जो मास रिएक्शन में पार्टिसिपेट किया। अब मास रिएक्शन में जो पार्टिसिपेट किया उसे मैं मान लेता हूं एक्स। तो ध्यान देना, मैं यहां पर बोल रहा हूं H two S O four के लिए हमने मास जो है वो एक्स ग्राम ले लिया, हमें नहीं पता मास कितना रिएक्शन में गया, नहीं पता। मोलर मास हमें पता ही है, मोलर मास कितना होता है H two S O four का? सर मोलर मास होता है 98 ग्राम, जानते हो तो आप। एन फैक्टर पता है H two S O four का, वो भी पता है, दो होता है। यहां से moles into molar, moles into N factor करके H two S O four के इक्विवेलेंट आ जाएंगे। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात करते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के लिए उसने हमें क्या दिया हुआ है? उसके लिए हमें दिया हुआ है सर मोलरिटी इंटू वॉल्यूम। तो मोलरिटी हमें दे रखी है 0.1, वॉल्यूम हमें दिया हुआ है 300 ml, तो 300 ml को मैं लिख दूंगा 300 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री लीटर। चलेगा ये चीज। अभी ध्यान दो, सिंपल करना क्या है सर, दोनों के इक्विवेलेंट बराबर कर देंगे। तो मैं यहां लिख दूंगा इक्विवेलेंट ऑफ H two S O four बराबर इक्विवेलेंट ऑफ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। दो मोल कॉन्सेप्ट से करने जाते ना तो लेंदी हो जाता, ये तो मैं आपको थोड़ा डिटेल में समझा रहा हूं इसलिए थोड़ा बड़ा हो रहा है, नहीं तो डायरेक्टली यहां से भी सोल्व कर सकते थे, शुरू कर सकते थे। हमें देखना पड़ेगा मोल्स इंटू एन फैक्टर, तो मोल्स कितना sir, mass divide by molar mass, ये आ गए तुम्हारे पास मोल्स इंटू एन फैक्टर कितना उसका दो, कोई दिक्कत है क्या? मोल्स इंटू एन फैक्टर। इधर आ जाओ, इधर हमें पता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का एन फैक्टर कितना दिया हुआ है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का एन फैक्टर दो। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब पानी में जाएगा तो दो ओ एच माइनस देगा, उसका एन फैक्टर है दो। मोलरिटी दे रखी है 0.1, तो मैं लिख दूंगा 0.1 into two, molarity into N factor, normality हो गई, इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना है 300 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। कोई दिक्कत नहीं है अभी तक, अब तो क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। यहां से हमारे पास जो x है ना वो आ जाएगा, और x की वैल्यू क्या है, मास रिएक्टेड, मास टेकन कितना है 5 ग्राम, तो आंसर आ जाना चाहिए। सोल्व कर दो इसे जल्दी से। सर ये 2 से 2 तो कैंसिल आउट हो गया, आ जाने दो इधर। इसे मैंने लिख दिया x बराबर 98 भी ऊपर चल गया, तो 98 इंटू 0.1 इंटू, देखना इसे मैं लिख सकता हूं 0.3 लिख सकता हूं इसे, आ जाओ x बराबर आ जाएगा आठ तिया चौबीस, दो, नौ तिया सत्ताईस और दो उनतीस, टू पॉइंट नाइन फोर ग्राम। इससे सोल्व कर देना, आठ तिया चौबीस, चार, दो, नौ तिया सत्ताईस और दो उनतीस, टू पॉइंट नाइन फोर तुम्हारे पास आंसर आ जाएगा। ये टू पॉइंट नाइन फोर क्या है? जो मास रिएक्शन में पार्टिसिपेट किया, इतने ग्राम तुम्हारे पास मास रिएक्शन में पार्टिसिपेट किया, तो परसेंटेज प्यूरिटी कैसे देखोगे? परसेंटेज प्यूरिटी हो जाएगा तुम्हारे पास mass reacted mass reacted upon mass taken into hundred. बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा यहां पर। सर ऊपर है two point nine four divide by molar mass, total हमने मास कितना लिया था, पांच ग्राम लिया था, इंटू हंड्रेड। ये सोल्व कर दोगे आपके पास परसेंटेज में प्यूरिटी आ जाएगी। मैं आंसर जो है वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा, लिख दो जल्दी से। तो इस क्वेश्चन में हमने किया किया सर, हमने सिंपल जो है केवल प्योरिटी निकालनी थी। हमने देखा कि पांच ग्राम तो लिया है, कितना रिएक्शन में जाएगा हमें नहीं पता, हमने एक्स मान लिया, एक्स मान लिया। मोलर मास एच टू एस ओ का पता था, एन फैक्टर भी पता था, तो मोल्स इंटू एन फैक्टर करके एच टू एस ओ के इक्विवेलेंट लिख दिए। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के लिए मोलरिटी वॉल्यूम दिया हुआ था, एन फैक्टर भी पता था, तो molarity into N factor into volume करके उसके भी इक्विवेलेंट लिख दिए। दोनों के इक्विवेलेंट बराबर कर दिए, वहां से मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई। समझ में आता है, एक्स की वैल्यू आ गई तो हमने देखा प्योरिटी क्या होती है, मास रिएक्टेड अपॉन में mass taken into hundred. Mass reacted है टू पॉइंट नाइन फोर, टेकन है फाइव ग्राम इंटू हंड्रेड, तो आंसर आ जाएगा। इस तरीके से कैलकुलेशंस की जाती है टाइट्रेशन की। यही क्वेश्चन आप चाहो तो मोल कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हो, रिएक्शन लिख के बैलेंस करके फिर एच टू एस ओ फोर के बारे में बात करेंगे, लेकिन वो लेंदी हो जाएगा, इसलिए हमने बात की इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट से, और आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इतना प्रैक्टिस करके रखना। नेक्स्ट लेक्चर में अपन शुरू करेंगे बैक टाइट्रेशन। मिलते हैं, जय भारत।